हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, उम्मीद करता हूं कि आप सभी की दिवाली अच्छे से मनी होगी और आपने कल पूरा अच्छे से उसको एंजॉय भी किया होगा। कुछ पार्ट्स में आज भी दिवाली है तो आप आज भी एंजॉय कर सकते हैं। आज के बारे में जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो है 4 महीने के डीआर एरियर को लेकर। 4 महीने का डीआर एरियर बैंक से मिलना शुरू हुआ। pension मंत्रालय का नया तरीका, क्या आपको मिला 4 माह का एरियर? जी हाँ, आज 4 महीने के डीआर एरियर के ऊपर कुछ जानकारी है जो आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले देखिए, जब 30 तारीख को ये आप देख पा रहे हैं ऑफिस मेमोरेंडम जारी होता है department of pension and pensioners welfare की तरफ से, जिसमें सब्जेक्ट था grant of dearness relief to central government pensioners family pensioners. 1 जुलाई 2024 से 50% से बढ़ाकर 53% कर दिया गया। लेकिन आप जब नीचे पॉइंट नंबर 4 देख पा रहे हैं, देखिए मैंने जब परसों वीडियो बनाई थी तब भी आपको ये बताया था कि देखिए इन्होंने साफ-साफ लिख दिया है कि अक्टूबर की pension या Family Pension से पहले ये आपके खाते में नहीं आएगा। ये देखिए ऐसा नहीं है कि हर बार होता आया है, ये लास्ट जो जनवरी में था तब भी सरकार ने इस चीज़ को मेंशन किया था, और लास्ट वाला जो सर्कुलर था वो तो काफ़ी पहले आ गया था, 15-16 दिन बचे हुए थे, फिर भी उन्होंने कहा कि आपको जो pension है उसके बाद ही मिलेगा। आखिर ऐसा क्यों? उससे पहले ऐसा नहीं होता था। अगर हम बात करें 2-3 दिन में आ जाता था, लेकिन अब ऐसा लिखने के पीछे की वजह क्या है, क्यों डिले हो रहा है, इसको लेकर कोई भी क्लैरिफिकेशन सरकार की तरफ से अभी तक नहीं आया है। लेकिन अभी पिछले कह सकते हैं कि 2024 से ये एक नया क्राइटेरिया है, एक नया पॉइंट ऐड कर दिया गया है कि जो एरियर है आपका वो आपको पेमेंट या pension के जो है बाद मिलेगा। अब महत्वपूर्ण सवाल है कि ये आपको मिलेगा कब? देखिए उम्मीद करते हैं कि पहले सप्ताह में आपको मिल जाए नवंबर के में, लेकिन बैंकों से हो सकता है कि देखिए और 2-4 दिन एक्स्ट्रा भी लगे। लेकिन एक वाकया मेरे सामने आया जहां पर पेंशनर ने मुझे बताया कि देखिए उनको दो हज़ार छह सौ इकहत्तर रुपये pension मिली उनको 28 तारीख को, और 30 तारीख को उनके खाते में दो हज़ार छह सौ इकहत्तर रुपये आया। जब हमने कैलकुलेट किया तो ये एरियर था उनका, वो भी डीआर का 4 महीने का, वो भी मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं। आप यहां पर देख सकते हैं, देखिए दो हज़ार छह सौ इकहत्तर रुपये तीस दस दो हज़ार चौबीस को उनको एरियर प्राप्त हुआ था। देखिए वो हवलदार 24 ईयर सर्विस और उनका अभी OROP 3 का रिवीजन नहीं हुआ है। बाईस दो सौ सत्तावन के हिसाब से जब मैं उसमें 0.12 का मल्टीप्लाई करता हूं, जो मैंने आपको बताया था कि आप अपने बेसिक में 0.12 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, जो आपका आएगा वो 4 महीने का एरियर होगा। तो यहां पर जो देख पा रहे हैं दो हज़ार छह सौ सत्तर रुपये चौरासी पैसे, मैंने बताया था कि जो इसमें पॉइंट्स में होगा वो नेक्स्ट रुपीज़ लिया जाएगा, दो हज़ार छह सौ इकहत्तर रुपये, और वही देखिए सेम अमाउंट यहाँ पर दो हज़ार छह सौ इकहत्तर इनके खाते में आया। अब बड़ी बात है कि आखिर ये आया क्यों।
क्योंकि अभी तक किसी को भी नहीं मिला है और 30 तारीख में सर्कुलर आता है और 30 तारीख से सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से जारी कर दिया जाता है। देखिए यहाँ पर 28 तारीख को तैंतीस हज़ार तीन सौ छियासी रुपये उनका जो है pension आया था। उसके बाद में छब्बीस सौ इकहत्तर रुपये तीस तारीख को उनके खाते में डी ए डी आर का एरियर भी आ जाता है। इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बैंक ने की हैं, वो क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बाईस दो सौ सत्तावन का एक सौ पचास परसेंट तैंतीस हज़ार तीन सौ पचासी पॉइंट फाइव यानी तैंतीस तीन सौ छियासी, ये वही अमाउंट है जो देखिए इनको pension के रूप में प्राप्त हुआ है। अब बात यह है कि भाई आखिर बैंक ने ये कैसा किया। जब मैंने इनसे पूछा तो मुझे पता चला एक्चुअली इन्होंने बैंक से लोन लिया हुआ था। अब इनके खाते में देखिए यहाँ पर जो है उनतीस तारीख को तीन सौ इक्यानवे रुपये हैं। अब बैंक को यहाँ पर तीस तारीख को इकतीस तारीख को जो है पैसे काटने हैं इनसे तीन हज़ार बासठ रुपये। आप देखिए या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो उन्होंने ये अमाउंट यहाँ पर पहले इनको डाल दिया, जो मुझे लग रहा है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो उनका देखिए आते ही नेक्स्ट डे सीधा उनका जो किस्त है वो कट जाती है। अब ये जो बैंक है ये बैंक ने किया है, हो सकता है किसी और के साथ भी ऐसा हुआ हो, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि बैंक ने सर्कुलर आते ही, या हम कहें कि उनको पता है कि भैया हमें इतना देना है तो दो दिन पहले दे दिया। लेकिन अगर बैंक ऐसा कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सरकार को इस पर सोचना चाहिए कि जब आप सर्कुलर देते हैं तो समय रहते हुए दे ताकि पेंशनर को उसका पैसा मिल सके। हालांकि देखिए जो पेंशनर का पैसा होता है उस पर ब्याज वगैरह देना होता नहीं है, तो हो सकता है कि देखिए उसको डिले करने से सरकार को थोड़ा फायदा मिल सके। ये मैं टेबल आपके सामने कई बार शेयर कर चुका हूं, आप फिर इस टेबल को देख सकते हैं। फिर भी आपके लिए बता देता हूं कि आप अपनी जो बेसिक pension है उसमें 0.12 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका 4 महीने का एरियर निकल के सामने आ जाएगा डी ए डी आर का। तो ये थी जानकारी बैंक से लेकर डी ए आर को लेकर। जानकारी आपको अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।